नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Jasmeet Ahluwalia, bariatric advance laparoscopic and laser surgeon, और इस वीडियो में हम बात करेंगे कि वेरिकोज वेन्स की एग्जामिनेशन कैसे करते हैं और कैसे उसका डायग्नोसिस बनाते हैं। वेरिकोज वेन्स का मतलब है कि जो वेन्स हैं उनका डायमीटर यानी उसका साइज़ जो है वो नॉर्मल से बढ़ गया है और वो टॉर्चुअस हो गई, यानी कि अगर वो सीधी वेन है तो वो अब एक सांप की तरह उसमें टॉर्चुसिटी आ गई है क्योंकि उसका साइज़ बढ़ गया है। Varicose veins usually lower limbs यानी कि टांगों में देखी जाती हैं और इनके कई कारण हो सकते हैं। पेशेंट्स यूजुअली फील करते हैं कि उनकी जो वेन्स हैं उनका साइज़ ज़्यादा हो गया है, legs के अंदर बहुत मोटी मोटी वेन्स दिखने लग गई हैं और जैसे जैसे इनका साइज़ बढ़ेगा, टाइम जाएगा, वैसे वैसे और सारे Symptoms इसमें ऐड होते जाएंगे। वेन्स के डायलेशन होने का कारण है कि वेन्स के अंदर प्रेशर ज़्यादा है और उससे बहुत सारे एसोसिएटेड Symptoms होते हैं। वेन्स के अंदर खून का दबाव ज़्यादा होने की वजह से पेशेंट को legs में क्रैम्पी पेन्स फील होती हैं। legs के लोअर हिस्से में उन्हें फील होता है कि उन्हें बहुत Burning सेंसेशन हो रही है या एबनॉर्मल पेन रह रही है। जैसे जैसे टाइम जाएगा, इन वेन्स के अंदर ब्लड से कुछ रेड ब्लड सेल की लीकेज होने की वजह से पैर के निचले हिस्से यानी कि जो मीडियल मैलियोलस या जस्ट टांग का निचला और अंदर वाला हिस्सा है, जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हैं, उस हिस्से में आपको कुछ एबनॉर्मल पिगमेंटेशन दिखाई देगी, यानी उस हिस्से का जो कलर है वो धीरे धीरे डार्क होने लगेगा। अगर ये चेंजेस अब भी ठीक नहीं होते तो इस स्किन में इन्फेक्शन होने लगती है, पेशेंट को Itching होती है और इसमें अल्सर यानी जख्म बन सकता है। और अगर ये जख्म डीप हो जाता है तो जो अंडरलाइंग वेन है जिससे सारी प्रॉब्लम हो सकती है वो फट सकती है और ब्लीडिंग भी हो सकती है। सो ये सारी स्टेजेस हैं। इनिशियली आपको बड़े माइल्ड सिम्टम हो सकते हैं और लास्ट स्टेज में आपको ब्लीडिंग तक भी हो सकती है और हमारे पास ये पेशेंट्स किसी भी स्टेज में दिखाने आते हैं। जब आप डॉक्टर के पास जाएंगे तो आपकी legs की एग्जामिनेशन की जाएगी। जैसे कि आपने खुद भी देखा होगा कि जब आप standing पोजीशन में होते हैं तो वेन्स में ग्रेविटी की वजह से ब्लड ज़्यादा होने की वजह से ये ज़्यादा फूली हुई दिखती हैं और जब आप लेट जाते हैं तो ये कम दिखती हैं। तो एग्जामिनेशन टेबल पर डॉक्टर्स इसे आपको खड़े होकर देखते हैं पहले वेन्स को और फिर कुछ टेस्ट करते हैं देखने के लिए कि ये वेन्स किस तरीके से एम्प्टी होती हैं। हमें देखना होता है कि जो superficial veins हैं वो डीप वेन में प्रॉपरली ड्रेन कर रही हैं या उनके इन बिटवीन जो वाल्व है वो सही है या ख़राब है। तो उसके लिए कुछ टेस्ट किए जाते हैं और इन वेन्स का इन बिटवीन भी कनेक्शन रहता है, यानी कि जो superficial वेन है वो डीप वेन से ग्रॉइन के एरिया में मिलती है, लेकिन नीचे थाई में और लेग में भी इनके आपस में कनेक्शंस रहते हैं जिन्हें हम परफोरेटर्स के नाम से जानते हैं और इनको भी मार्क करने के लिए डॉक्टर्स कुछ स्पेसिफिक टेस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा जो मेन टेस्ट किया जाता है वो है कलर डॉपलर टेस्ट, जो कि एक अल्ट्रासाउंड जैसी मशीन से किया जाता है, जिसके अंदर अल्ट्रासाउंड के साथ साथ कुछ कलर भी देखा जाता है, यानी कि जैसे आपने अल्ट्रासाउंड में ब्लैक एंड वाइट कलर में देखा होगा, उसके साथ साथ इसमें रेड और ब्लू कलर में देखा जाता है कि ब्लड फ्लो की डायरेक्शन क्या है। सो डॉक्टर्स जहां आपका मेन वेन, superficial और डीप वेन का कनेक्शन है, वहां पर ये कलर डालकर कुछ पैर के स्पेसिफिक प्रेशर को एलिवेट कर कर देखते हैं कि इसका जो ब्लड का फ्लो है वो नॉर्मल एक ही डायरेक्शन में जा रहा है या जब आपके वो लेग को प्रेस करते हैं उस समय वो फ्लो रिवर्स हो रहा है। यानी कि नॉर्मली हमारा फ्लो जो है वो superficial veins के थ्रू डीप वेन्स में जाना चाहिए, लेकिन अगर ये वेल्व ख़राब है तो ये डीप वेन से वापस superficial veins में भी ट्रैवल करता है, जिससे कि ये superficial veins का प्रेशर बढ़ता है और varicose veins होती हैं। तो इसी रिवर्सल ऑफ फ्लो को हम लोग कलर डॉपलर टेस्ट में देख सकते हैं। इन मेन veins के वेल्व के अलावा हम लोग veins के डायमीटर को भी देख सकते हैं और इसके जो परफोरेटर्स हैं, यानी कि जो थाइज में और legs के अंदर superficial और डीप veins के बीच के जो veins हैं उनमें जो वेल्व्स हैं अगर वो ख़राब हैं तो वो भी हमारे इस प्रेशर के टेस्ट के थ्रू, इस कलर डॉपलर टेस्ट में reversal of flow of blood के थ्रू देखा जाएगा। यानी कि जब ये superficial vein से डीप veins में ब्लड फ्लो करना चाहिए, उसके बजाय varicose vein के पेशेंट्स में ये रिवर्स फ्लो होगा, जो ब्लड है वो डीप वेन से superficial veins की तरफ फ्लो होता हुआ कलर डॉपलर में नज़र आएगा। इसके अलावा ये भी देखा जाता है कि जो डीप veins हैं उनमें कोई बाई चांस क्लॉट या कोई रुकावट तो नहीं है, क्योंकि जब हम varicose veins का ट्रीटमेंट करेंगे तो हम ये superficial फूली हुई veins को या तो निकाल देंगे या लेज़र से इन्हें बर्न कर देंगे, और ऐसी कंडीशन में जो डीप veins हैं वो बिल्कुल प्रॉपर काम करती होनी ज़रूरी हैं। अगर उनमें कोई रुकावट है तो varicose vein का ट्रीटमेंट अगर हम superficial veins को बर्न कर देंगे तो ये रादर काउंटर प्रोडक्टिव हो जाएगा और आपके लिए हानिकारक होगा। सो, इसके लिए भी पहले एक कलर डॉपलर टेस्ट करना ज़रूरी है ताकि हमें डीप veins की भी स्टेटस का पता चल जाए। इसके अलावा यूजुअली जो varicose veins हैं इसमें और टेस्ट करने की ज़रूरत नहीं होती, जस्ट एक पेट का अल्ट्रासाउंड किया जा सकता है देखने के लिए कि आपकी varicose veins का कोई और कारण ना हो, पेट के अंदर कोई ट्यूमर वगैरह ना हो जिससे कि ये varicose vein हो रही हों, और ऐसा कुछ है तो हमें पेट के अल्ट्रासाउंड से पता चल जाएगा। सो यूजुअली यही टेस्ट किए जाते हैं जिसके बाद हम इन varicose vein का ट्रीटमेंट स्टार्ट कर सकते हैं, जो कि आजकल लेज़र के थ्रू लेटेस्ट टेक्निक से किया जा रहा है। आपको एक ही दिन में with in few hours discharge मिल जाता है, कोई कट नहीं आता और बहुत जल्दी आप अपने नॉर्मल लाइफ में वापस जा सकते हैं। Thank you.